हेलो दोस्तों ये कहानी है बहो और बेटी एक समान एक पारिवारिक कहानी है मा मैं बहुत ठक गई हूँ घर संभालते संभालते यहां मेरी ठकान किसी को नजर नहीं आती कुछ दिन आराम करना चाहती हूँ सोच रहे हूँ कुछ दिनों के लिए अपने माईके आ जाओं आते हुए अपने बच्चों को भी साथ ले आऊंगे वे वहीं से स्कूल चले जाएंगे आखिर एक ही सहर में ससुराल और माईका होने का कुछ तो फाइदा मिले नम्रता ने फोन पर अपनी मा से कहा पार्वती जी ने दूसरी तरफ से कहा हा बेटा जब तेरी इच्छा हो आ जाना आखिर ये तेरा भी तो घर है ठीक है मा तो मैं कल ही आ जाओंगे नम्रता खुश होक बोली हा बेटा कल आ जाओ मैं तुम्हारा इंतजार करूंगी अभी मैं फोन रखती हूँ मुझे मंदिर भी जाना है कमला जी ने फोन रखतिया और सीधे किचन में गई किचन में खाना बना रही बहु से बोली अरे अनुपमा सुनो कल तुम्हारी ननद आ रही है आज बाजार जाकर फल सबजी और मिठाईया लेकर आना बेचारी मेरी बेटी ससुराल मैं नौकरों की तरहों काम करती है और उस पर कोई ध्यान ही नहीं देता यहां आएगी कुछ दिन रहेगी तो उसका मन और तव्यत अच्छे रहेंगे सास के मुहु से ऐसी बात सुनकर अनुपमा का चेहरा उतर गया वह मन ही मन सूसने लगी कास आपको मेरी थकावड भी नजर आती मैं भी दिन राज जाड़ू पूछा बड़तन, खाना बनाना, मारकेट जाना और हर वहो काम करती हूँ जिससे हमारे परिवार वालों को कोई दिक्कत न हो कास आप मुझ पर भी तिहान दे पाती आपकी बेटी तो जब मन में आता है तब यहां आ जाती है लेकिन मैं साल में एक बार ही अपनी मा के पास जाती हूँ तब भी आपको प्रॉबलम होती है मैं भी इनसान हूँ, मेरा भी मन है मुझे भी लगता है अपने मा के पास जाकर थोड़ा आराम करू सुख दुख की दो चार बातें करू, अपना मन हलका करू भगवान अब तुम ही कुछ करो, ताकि मेरी सास की आखें खुले और मेरी थकावट भी नजराए साम तक भगवान ने जैसे अनुपमा की सुन ली और उसकी ननत का फोन आया ननत ने अपनी मा से कहा कि उसकी सास ने उसे माई के आने के लिए मना कर दिया है इसलिए इस बार वो नहीं आ सकती पार्वती जी बोली ऐसे कैसे मना कर दिया पहले तो वह तुम्हें आने के लिए नहीं रोकती थी इस बार भला क्या हो गया लाओ मेरी बात कराओ उन्हें मैं समझाती हूँ नम्रता ने फौन अपनी सास के पास दिया पार्वती जी ने कहा नमस्कार समधन जी आपसे कुछ कहना था समधन जी ने कहा कहिए दरसल नम्रता कल त्योहार है इसलिए अपने माई के आना चाहती है अगर आप उसे भीज दे तो अच्छा रहेगा नम्रता की सास ने कहा देखिए समधन जी आपके बेटी माई के जाक कर रहे इस बात के लिए हमने उसे कभी नहीं रोका और इस बात से हमें कोई भी प्रॉबलम नहीं कुछ दिनों पहले मैं अपने रिस्तिदार के साधी में गई थी वहाँ आपकी बहु अनुपमा की माताजी से मिलने का मौका मिला उनसे गपसब करने के दोरान उनकी बातों से पता चला कि अनुपमा को साल में एक ही बार अपने माई के जाने को मिलता है और वहो भी बहुत कम समय के लिए मुझे लगता है आपको पहले अनुपमा को उसके माईके भेज देना चाहिए और वहो जब माईके होकर आ जाएगी तो मैं अम्रता को आपके पास भेज दूँगे एक बहुत जरूरी बात जो मुझे लगता है आपको समझ लेनी चाहिए कि आपको अपनी बहु को भी बेटी की तरह या बेटी से भी जाएदा प्यार देना चाहिए उसे भी माईके जाने की इच्छा होती होगी हो सकता है नमरता के वहां आने से उसकी आवभगत करने के लिए आप उसे उसके माईके नहीं भेशती होंगी या फिर वहां आपसे कुछ कहने से अभी डड़ती हो अगर आप उसको घर में ही कैद रखेंगी तो एक दिन ऐसा आएगा जब वहां आपके खिलाफ बोलने लगेगी फिर वहां आपकी सुनेगी भी नहीं और जब चाहे तब अपने माईके जाएगी ऐसी परिस्थिती आए इससे अच्छा है कि आप ही कुछ बदलाव अमल में ले आएए जिससे आपका रिस्ता और रिस्ते की मिठास खराब न हो पार्वती को अपने समदन की हर एक सब्द में सच्चाई नजर आई उन्हें महसूस हुआ कि उन्होंने अपनी बेटी के प्यार में अंधे होकर कभी भी अपने बहु के मन का विचार नहीं किया उन्होंने हमेशा ही अपनी बेटी को अपने बहु से उपर रखा दूसरी तरफ नम्रता भी अपनी भावी के बारे में हो रही इस बातचीत को सुन रही थी उसने भी रियलाइस किया कि वह कभी भी अपनी भावी के साथ ठीक से बात नहीं करती और जब वह अपने माई के जाती है तो भावी थोड़ी उदास रहती है पारवती जी ने अपनी बहु को बुलाया और उसे कहा कि अनुपमा कुछ दिनों के लिए नम्रता नहीं आने वाली है इसलिए पहले तुम अपने माई के होकर आओ यह सुनते ही अनुपमा का चेहरा खिल गया क्योंकि वो पहली बार था जब उसकी सास ने सामने से उसे अपने माई के जाने के लिए कहा था अगले दिन अनुपमा अपने माई के गई और इस बार एक दो दिन नहीं पूरे हफते भर रहे कर आई अपने मा बाप से अपने रिस्तदारों से मिलकर आई और जब वोह लोटकर आई तो उसका चेहरा खिला हुआ था उसकी आखें चमक रही थी अनुपमा के आने के बाद नम्रता भी अपने माई के आई और इस बार वो खुद सामने से अपनी भावी से खुशी-खुशी मिली और अच्छे से बात की नम्रता ने अपनी मा से बात करके उन्हें भी अच्छे से समझने में मदद की वोह कहीं ना कहीं अनुपमा के साथ गलत ब्योहार कर रहे थे दूसरी तरफ अनुपमा अपने सस्रुआल वालों के बदले रवये से बहुत खुश थी अब वोहा खुशी-खुशी शपका ध्यान रखती और हर काम प्यार से करती वोहा ध्यान रखती कोई भी ऐसी बात या काम ना करे जिससे कभी घर में तनाव का माहौल पैदा हो पार्वती जी अपने बहु को खुद ही समय समय पर माईके भेज दिया करती एक छोटे से बदलाव ने सास बहु और भावी ननत के बीच की कड़वाहट को दूर कर दिया और रिस्तों को और भी जायदा मीठा और मजबूत कर दिया